23 मार्च 1931 के दिन भारत मा के विर जियाले देश के खातिर खोजी से फांसी पर जूल गए थे इस तारीक का वोलीवुड से भी कनेक्शन है साल 2002 तारीक 7 जून रिलिज हुई फिलम 23 मार्च 1931 ये शहीद भगत सिम पर बनाए गई थी ये फिलम बनी तो जरूर लेकिन इसे बनाते हुए कई लिजेंटरी जोडिया तूट गई तो कहीं दो लोगों की आपसी दुश्मनी सिनमा हौल तक पहुँच गई राजकुमार संतोशी ने अजे देवगन को लेकर दा लिजेंड ओव भगत सिंग बनाई थी लेकिन इस फिलम में बोवी देवल भी हो सकते थे दरसल राजकुमार संतोशी ने दा लिजेंड ओव भगत सिंग फिलम में भगत सिंग के किरदार के लिए अजे देवगन को काश्ट किया था और संनी देवल को सवतंतर सनानी चंदर शेखर आजात की भूम का निभाने के लिए चूना गया था लेकिन संनी चाते थे कि अजे देवगन की जगह शंतोशी उनके भाई बोवी देवल का मुखे भूमिका मिले लेकिन राचकुमार ने उनके इस प्रबोजल को ठुकरा दिया क्योंकि राचकुमार शंतोशी ने इस फिल्म में अजे देवगन को लेने का मन बना लिया था वैसे तो डिरेक्टर राचकुमार और संनी देवल काफी अच्छे दोस्त माने जाते हैं शंतोसी ने सन्नी देवल को लेकर काफी सूपर हिट फिल्में भी बनाई है शंतोसी के इस सैसले के बाद सन्नी देवल ने उनके साथ काम करने से इंकार कर दिया इसके बाद सही शंतोसी और सन्नी देवल के बीच मन मुटाव की खबरे मीडिया में सूर्खियां बटोरने लगी यह बात कमफरम तब हो गई जब सन्नी ने भी भगत सिंग के उपर फिलम बनाने का एलान कर दिया इसके बाद ही सन्नी देवल ने गुड़ू धनोवा के निदर्शक में बनी 23 मार्च 1931 शहीद फिलम में शामिल हो गए इस फिलम में सन्नी देवल ने चंदर शेकर आजाद की भूमिका में नजर आए और बोबी देवल ने भगत सिंग की भूमिका निभाई थी राजकुमार शंतोसी से सन्नी देवल इतने कफा हो गए कि उन्होंने फिलम की रिलीजिंग डेट भी उसे दिन रखी थी जिस दिन राजकुमार ने अपने फिलम दा लिजर्ड ओव भगत सिंग की रिलीज डेट रखी थी ऐसे में सभी को इंतजार था दोनों फिल्मों के रिलीज होने का दोनों फिल्म में 7 जून 2002 को रिलीज हुई लेकिन लोगों ने बोवी देवल से जादा अजे देवगन को इस रोल में पसंद किया दा लीजन्ट ओ भगत सिंग के लिए अजे देवगन को नेशनल अवर्ड से नमाजा गया तो वहीं राजकुमार संतुषी को फिल्म फेर ने बेस्ट डिरेक्टर के अवर्ड से समानित किया गया